इस वीडियो में मैं आपको टेक्नो केमान आए ट्वेन स्मार्टवोन के पर्फॉर्मंस के बार में बताऊंगा, गेम खेल के बताऊंगा, पब जी गेम और साथ मैं बैटरी लाइफ के बारे में भी आपको जान करी दूँगा, तो देखते रहिए अगर आपने देखा नहीं है तो इसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एंटरी टेंपरेचर बिध्यान दीजिए 33 डिग्रीज है और ये पब जी गेम में खिलने वाला हूँ, देख सकते हैं कि ये मीडियम ग्राफिक्स मोड में आ गया है, क्योंकि ये क्वाट को पावर्ड है, स्नापडागन 425 क्वाट कोर, तो उसके साब से जो भी डिफॉल्ट सेटिंग है, मिनिमूम सेटिंग जो है, जिस पर ये गेम स्मूद्धी चलेगा, उसे बाइड डिफॉल्ट सेट किया ह हुआ है, तो ये गेम मैंने प्ले करना शुरू कर दिया है, पब जी बहुत ही पॉपलर गेम है, और ये ऑनलाइन गेम है, आपको एक बड़िया नेट कनेक्शन की ज़रूत पड़ेगी, ग्राफिक्स आप देख सकते हैं कि इतना डीटेल्स नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने है, इस पर चेंज का स्क्रीन है, और 18 is to 9 aspect ratio का HD plus resolution है, यहाँ पर ये देखिए, मैं लैंड हो गया हूँ और अब मुझे घर घर जाके जो एक्क्यूपमेंट्स है, जो भी मिल रहा है, उसे कलेक्ट करना है, तो उसे करना मैंने शुरू कर दिया है, ये जो Snapdragon 425 quad core chipset है, ये न बहुत ही मामूली सा है, और ये जो quad core chipset होता है, इसका एक और advantage ये है, कि आपको by default अच्छी battery life मिल जाती है, तो ये जो handset है, टेक्नो केमानाइट ट्विन, इसमें वो दो चीज़े हैं, जो खास करके आजकल एक trend बन गया है, मतलब की 18 is to 9 aspect ratio का screen, और जो दूसरा चीज है, वो है dual cameras, तो इसमें आपको dual cameras मिलते हैं, front side पर 13 megapixel का camera है, जब तक आप ये gameplay देख रहे हैं, मैं आपको battery के बारे में बता देता हूँ, ये जो handset है, इसमें आपको 4000 mAh की non removable battery मिलेगी, और इसे charge करने के लिए मुझे लगे तकरीबन 3 घंटे के आसपास, full charge पर आपको मिल सक power है, मतलब की जादा power का उपयोग नहीं करने वाला है, तो आपको by default अच्छा battery life मिलने ही वाला है, आप इस प्रकार के high end games काफी देर तक खेल पाएंगे, ये PUBG बहुत ही interesting game है, और अगर आपने खेला नहीं है, तो ज़रूर ट्राइ किजिए, बहुत ही कमाल का game है, लेकिन इसके लिए आपको एक बड़िया net connection की ज़रत पड़ेगी, वैसे hardware तो कोई भी चल जाएगा, लेकिन जितना powerful hardware होगा, उतना आपको एक smooth performance मिलेगा, और graphics की जो quality है, वो भी शुदर सकती है, मतलब कि आप अपने जो enemy है, उसे अच्छी तरीके से देख पाएंगे, ये जो game ह handset है, लेकिन इसका जो pricing है काफी जादा है, 11,499 रुपे, वैसे मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये handset है, सिर्फ offline market में ही available होगा, और खास करके जो offline market होता है, वहाँ पर आपको जो भी products मिलते हैं, वो खास करके online market के comparison में थोड़े से महंगे होते हैं, तो ये product आपक के लेता हैं, शिर्फ